नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Multiplication Table में। जैसे मैंने पहले बोला था, Multiplication Table ये सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि आपका जो Multiplication Table है ये हमेशा काम आने वाला है आपको लाइफ टाइम। ठीक है, तो अभी देखते हैं। सबसे पहले मैं इसका लॉजिक बताऊंगा कि वन इंटू वन वन या वन इंटू टू टू, इसको बोलते हैं वन वन जा वन, वन टू जा टू, वन थ्री जा थ्री, इस तरह से इसको पढ़ते हैं। मैं दोनों में बताऊंगा, हिंदी में भी English में भी। ठीक है, तो इसका लॉजिक क्या है, तो सबसे पहले अपन सिंपल स्टार्ट करते हैं वन का टेबल से। ठीक है, अभी आप देखेंगे वन का टेबल, तो वन का टेबल एकदम सिंपल है। ये सिर्फ आपका काउंटिंग है वन से लेकर टेन तक, वन टू थ्री फोर टेन तक। ठीक है, लेकिन ये होता क्यों है ये वो देखते हैं। तो मैं बोलता हूँ वन वन जा वन मीन्स वन सिर्फ वन टाइम। मैं बोलता हूँ वन टू जा two means one two time, one plus one, तो लॉजिक क्या हुआ टू। मैं बोलता हूँ वन थ्री जा थ्री, ठीक है, मतलब वन थ्री टाइम, तो one plus one plus one equal to three. तो ये Multiplication का ये लॉजिक हुआ, ठीक है। तो एकदम सिंपल है वन का, वन से लेके टेन तक। अभी ऐसे ही अपन टू का देखते हैं, तो टू को कैसे पढ़ेंगे, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, ऐसे टू टेन जा तक। ठीक है, तो इसका भी सेम लॉजिक किया कि टू टू जा, फॉर एग्जाम्पल इसके लिए अपन देखते हैं टू टू जा फोर क्या होगा कि टू टू जा मीन टू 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 टाइम, तो two plus two equal to four. ऐसे ही सेम जाएगा टेन तक। अब देख लीजिए पूरा टेबल, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, ऐसे ही फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, मीन्स फोर टू टाइम सो एट। ठीक है, तो आपका ये टेबल हुआ, आपका ये लॉजिक हुआ कि ये Multiplication Table कैसे वर्क करता है। ठीक है, अभी अपन लॉजिक देखते हैं, कुछ ट्रिक सीखते हैं। ठीक है, तो ट्रिक सीखने के लिए कि ये तो मैं पहले सेशन में बोला था कि आप भाई याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा, लेकिन अभी मैं इसकी एक ट्रिक बताता हूँ, एकदम सिंपल ट्रिक है, देखिए। ठीक है, सबसे पहले वन का तो मैं बताया ही कि वन से लेकर टेन तक काउंट करना है। अभी अपन जाते हैं, अपन स्टार्ट करते हैं कठिन से, मतलब सबसे बड़े नंबर से, टेन से। आपको देखने में टेन देखिए कितना सिंपल है। आप देखिए टेन वन जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, मीन्स जो आपका काउंटिंग था सिर्फ उसमें जीरो लगाते जा रहे हैं। ठीक है, तो आप क्या कर रहे हैं, आप सिर्फ सिर्फ वन था तो इसमें अपन ने सिर्फ जीरो लगा दे रहे हैं। तो टेन, टेन वन जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, टेन थ्री जा कितना होगा थर्टी, सिर्फ जीरो लगाना है। टेन फोर जा फोर्टी, सो आप ऐसा हंड्रेड तक, तो टेन टेन जा हंड्रेड, सो टेन टेन जा हंड्रेड, सिर्फ एक जीरो लगाना है जो भी आपके नंबर थे उसके बाद में। ठीक है, एकदम सिंपल। देखिए आप टू आप सीख गए हैं, वन का एंड टेन का। अभी सब लोग बोलते हैं कि सबसे कठिन है नाइन का, आपको मैं इसकी ट्रिक बताता हूँ। आप देखिए कितना सिंपल ट्रिक है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, देखिए मैं एक टेबल के थ्रू दिखाता हूँ। ये वाला देखिए आपका ये है, आपका नाइन का टेबल ए है, ठीक है। तो नाइन का टेबल को करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल है। आप नीचे से स्टार्ट कर दीजिए जीरो से, zero one two three four five six seven eight and nine. अभी एक काम करिए, ऊपर से फिर से स्टार्ट कर दीजिए जीरो से, तो जीरो जीरो नाइन नाइन ही होता है। फिर वन, यहाँ पे two three four five six seven eight and nine. देखिए अब मज़ेदार, यहाँ पे आपकी टेबल बन गई नाइन से। देखिए मैच कर लीजिए, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ठीक है, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, ठीक है। आपको हिंदी में क्या बोलते हैं, जैसे टू का टेबल है तो दो दूनी चार, ठीक है, दो तीस छः, जो चौको आठ, ये हिंदी वाली टेबल है। तो आजकल सबको English आती है तो मैं पूरा English में ही कवर कर रहा हूँ। तो आपका देखिए नाइन का टेबल बन गया। अभी नाइन का मैं एक और ट्रिक बताता हूँ, इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है। अभी आप ऊपर से आप नीचे आइए, अभी क्या करना है, जैसे मेरा नाइन का टेबल लिखना है, ठीक है, तो इसमें एक काम करिए, यहाँ पे पहला आपने नाइन लिख दिया, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन। सिंपल क्या करना है, वन से स्टार्ट करिए और इसका जो रिमेनिंग नंबर है, मतलब जिसको ऐड करने से नाइन बनेगा, तो क्या नंबर है, एट, ठीक है। ये आपका हो गया नाइन टू जा एटीन। अभी इसको आगे बढ़ाते जाइए, अभी क्या है, वन के बाद क्या आएगा, टू, तो अभी नाइन लाने के लिए मुझे को कितना ऐड करना पड़ेगा, सेवन, ठीक है, because seven plus two nine, ठीक है। तो क्या हो गया, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। अभी नाइन फोर जा कितना होगा, टू के बाद आप थ्री, तो वो कितना बचा, सिक्स, ठीक है। इसको आगे बढ़ाते जाइए, अभी फोर, तो नाइन ना लिखने मुझे कितना, फाइव ऐड करना पड़ेगा, फोर प्लस फाइव नाइन, ठीक है। अभी क्या हो गया, फाइव, ठीक है। अभी नाइन के लिए क्या बचा, four, because five plus four nine, ठीक है। फाइव के बाद क्या आएगा, सिक्स, क्या जोड़ेंगे तो नाइन आएगा, थ्री, ठीक है, यहाँ पे सेवन, अब बोलिए क्या आएगा, टू, करेक्ट। ठीक है, फिर इसके बाद सेवन के बाद एट, अभी एट में क्या जोड़ेंगे तो नाइन आएगा, वन, एंड लास्ट में क्या बचा आपका नाइन और ये जीरो। ठीक है, तो आपका ये नाइन का टेबल बन गया है। नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। ठीक है, आपको दो ट्रिक मिल गई, सिंपल था ना। अभी आप देखिए आपको विद इन फाइव मिनट में तीन टेबल याद हो गई हैं। वन की हो गई है, टेन की हो गई है, नाइन एंड टेन दोनों की हो गई है। ठीक है, अभी अपन एक और करते हैं और रिमेनिंग वाला नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्योंकि एक साथ करेंगे तो और डिफिकल्ट हो जाएगा अपने को याद रखना। ठीक है, तो अभी अपन ने क्या कर लिया है, वन कर लिया है, नाइन कर लिया है, टेन कर लिया है। अभी अपन करते हैं टू। अभी देखिए टू का एकदम सिंपल लॉजिक है, टू का तो सबको Addition आता ही है, सिंपल राइट, कि मैं क्या करना है, मुझे सिर्फ डबल करते जाना है मेरा प्रीवियस नंबर के साथ। तो टू वन जा क्या हुआ, टू, तो टू टू जा क्या होगा, two plus two four, then two three जा सिक्स, फोर प्लस टू, ठीक है, टू फोर जा एट, सिक्स प्लस टू एट, टू फाइव जा टेन, एट प्लस टू, ठीक है, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टेन प्लस टू, ठीक है, टू सेवन जा फोर्टीन, ट्वेल्व प्लस टू, सिर्फ टू टू को ऐड करते जाइए फटाफट, एंड टू नाइन जा एटीन, टू टेन जा ट्वेंटी। सिंपल था ना, सिर्फ आपको सिर्फ टू टू ऐड करते जाना। टू तो अधिकतर आप सबको आता ही है फटाफट ऐड करना। तो टू का टेबल वेरी सिंपल, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, ठीक है, टू फाइव जा टेन एंड टू टेन जा ट्वेंटी। देखिए आपको चार टेबल याद हो गए दस में से। ठीक है, तो आप इसका रिवीजन करिएगा, पूरा पढ़िएगा। मैं रिकमेंड करूंगा आप हो सके तो रट लीजिए, क्योंकि ये ट्रिक समटाइम आप एकदम से आपको जल्दी जल्दी करना रहेगा तो आपको याद रहेगा, तो आप डायरेक्ट बोल सकते हैं टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, नाइन टू जा एटीन, लाइक दिस। ठीक है, अभी सबकी ट्रिक है, अपन ये नेक्स्ट वीडियो में करेंगे बाकी कवर। ठीक है, तो आप इसका रिवीजन करिए, आप ये ट्रिक को अप्लाई करके देखिए वर्क हो रही है कि नहीं। आपको कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे आप कमेंट में लिख सकते हैं, मैं उसका नेक्स्ट वीडियो में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। ठीक है, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए जिससे नेक्स्ट आने वाली जो भी ट्रिक है वो सब आपको मिलते रहें। ठीक है, और हो सके तो आपके आस पड़ोस के जो बच्चे हों उनको भी ये ट्रिक सिखाइए, उनको भी ये टेबल सिखाइए, जिससे वो भी आगे बढ़ सके। धन्यवाद, बाय।